बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे बहुत ही कम खर्च में बनने वाले chana dal और pyazKeSamose, स्पाइसी और चटपटे मसाले वाले समोसे। ज़्यादा बनाकर Ramadan ईद के लिए स्टोर भी कर सकते हो। Crispy करारे समोसे इमली की चटनी के साथ रोज़ेदार को दोगे तो उनको बहुत पसंद आएंगे। तो चलिए सिर्फ एक कप चने की दाल से ढेर सारे समोसे, वो भी बहुत ही आसानी से किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। चने की दाल के समोसे बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने एक कप चने की दाल को धोकर डेढ़ से दो घंटे के लिए गर्म पानी में भिगा कर रखी थी। अभी यहाँ पर डेढ़ से दो घंटा हो चुका है, दाल हमारी अच्छे से भीग कर डबल साइज़ में फूल चुकी है। ये देखिए मैं तोड़कर दिखा देती हूँ, ये देखिए। अब इसे हम क्या करेंगे, कुकर में एक से दो सीटियाँ लगाकर बॉईल कर लेंगे। गैस पे मैंने एक कुकर रखी हूँ, उसमें दाल को डाल देते हैं। मैंने इसमें से सभी पानी को निकाल ली हूँ। दो पिंच इसमें नमक डाल देते हैं। तो अभी यहाँ कम डालना है क्योंकि बाद में भी हम नमक डालने वाले हैं। थोड़ी सी हल्दी पाउडर ताकि दाल में अच्छा सा कलर आ जाए। अब इसमें पानी डाल देते हैं, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है इसमें, आधा गिलास पानी डाल दी मैंने। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और दो सीटियाँ लगा लेते हैं। दाल अच्छे से गली हुई भी चाहिए और टेक्सचर उसका अच्छा भी चाहिए। यहाँ पर कुकर की दो सीटियाँ होते ही मैंने गैस बंद कर दी थी और कुकर का सारा प्रेशर निकल चुका है। हम दाल को चेक कर लेते हैं। ये देखिए दाल अच्छे से गल भी गई है और दाल का टेक्सचर अच्छा भी है। बस इसी तरह की हमें दाल चाहिए था। अब इसमें थोड़ा बहुत अगर पानी हो ना तो उसे आप छान लीजिएगा। अब समोसे का मसाला बनाने के लिए गैस पे मैंने एक कढ़ाई रखी हूँ, उसमें दो से तीन चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल गरम हो गया है, इसमें आधा चम्मच ज़ीरा डाल देते हैं और ज़ीरे को थोड़ा सा तड़कने देते हैं। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है और साथ में ही दो चम्मच क्रश की हुई हरी मिर्चें। थोड़ा सा इसे फ्राई कर लेते हैं हम। यहाँ पर अदरक लहसुन और हरी मिर्च अच्छे से भून गई है। अब इसमें हम चने की दाल डाल देते हैं। तो देखिए दाल को मैंने इस तरह से जाली वाले बर्तन में छान कर रखी हूँ, सारा पानी निकल गया है। ये दाल डाल देते हैं। एक बार पहले मिला लेते हैं ताकि नीचे से चिपके नहीं।
अब इसमें कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं। तो एक चम्मच है भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक चम्मच है दरदरा कूटा हुआ धनिया। अगर कूटा हुआ धनिया नहीं है तो धनिया पाउडर भी ले सकते हो इसकी जगह पर आप। एक चम्मच है काली मिर्च का पाउडर और एक चम्मच है मेरे घर का पिसा हुआ गरम मसाला पाउडर। तो आप कोई भी गरम मसाला ले सकते हो। आधा चम्मच है लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच है दरदरी कुटी हुई लाल मिर्च और दो पिंच मैंने यहाँ पर काला नमक ली हूँ। तो मैं अभी टेस्ट के हिसाब से नमक भी डालने वाली हूँ, आप लोग नमक देखकर डालना क्योंकि दाल उबालते टाइम पर भी हमने नमक डाला था। ये बिल्कुल थोड़ा सा मैं नमक डाल रही हूँ यहाँ पर। इसे भी मिला देते हैं। समोसे के लिए जो मसाला तैयार करते हैं ना, उसे थोड़ा सा अंदर से चटपटा और स्पाइसी बनाना, क्योंकि ऊपर से समोसे की जो पट्टी आती है तो उसकी वजह से अंदर की फीलिंग टेस्टी होगी ना, तो बहुत ही मज़े का लगता है Samosa. ये देखिए सभी चीज़ें मैंने अच्छे से मिला दी हूँ। अब इसमें डालेंगे हम एक बड़े साइज़ की प्याज, जिसे एकदम बारीक बारीक मैंने काट कर रखी हूँ। आप चाहे तो देखिए समोसे की क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हो ना तो प्याज को ज़्यादा भी ले सकते हो, और अगर आपके पास हरी प्याज हो ना तो इसकी जगह पर वो भी ले सकते हो आप। तो ये प्याज डाल देते हैं हम। प्याज को भी दाल के साथ मिक्स कर लेते हैं। ये समोसे की स्टफिंग बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस तीन से चार मिनट में ही बनकर तैयार हो जाती है। प्याज और चने की दाल का कॉम्बिनेशन साथ में बहुत ही अच्छा लगता है। बस अब इसे दो मिनट के लिए ही पकाएंगे हम, ताकि प्याज में जो पानी निकलता है ना वो अच्छे से सूख जाए। आप मिर्ची मसाले अपने हिसाब से ले लीजिएगा, जितना आप तीखा कम ज़्यादा खाते हो उस हिसाब से। मैंने आज थोड़ा सा इसको स्पाइसी बनाई हूँ। दो मिनट हो गए हैं, प्याज का भी सारा पानी अच्छे से सूख गया है, सभी मसाले दाल के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे और लास्ट में बारीक कटा हुआ हरा धनिया और पुदीने के पत्ते डाल देते हैं। पुदीने के पत्ते की वजह से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें समोसों में। हरा धनिया और पुदीने को भी अच्छे से मिला देते हैं और इस स्टफिंग को अच्छे से ठंडा होने देते हैं। उसके बाद हम इसके समोसे भरेंगे। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही चटपटा सा और स्पाइसी समोसे का मसाला हमारा तैयार हुआ है। तो सिर्फ चार से पाँच मिनट में ही समोसे का मसाला भी हमारा तैयार हो गया है। अब बस हम शीट्स में समोसों को भरेंगे और फ्राई करके खाएंगे। तो कितना काम आसान हो जाता है इस तरह से तैयार शीट्स लाते हैं तो। यहाँ पर समोसे का मसाला भी ठंडा हो गया है और समोसे को चिपकाने के लिए मैदे का घोल बना ली मैंने। तीन से चार चम्मच मैदा लेकर थोड़ा पानी डालकर गाढ़ा घोल बना ली। यहाँ पर समोसे की थोड़ी पट्टियाँ निकाल ली मैंने।
एक समोसे की शीट्स ले लेंगे और इस तरह से हमें देखिए फोल्ड करना है। फिर यहाँ पर उंगली रखकर इसे फोल्ड करना है। ये मेहंदी के कोन की तरह बन जाता है। इसमें अब हम मसाला डाल देंगे। आप अपने हिसाब से इसमें मसाला डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने दो चम्मच मसाला डाल दी हूँ। अब यहाँ पर उंगली रखकर हम इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए इधर से फिर यहाँ से। अब ये जो हिस्सा बचा है ना उसमें मैदे का घोल अच्छे से लगा देंगे हम, ताकि अच्छे से चिपक जाए। ये फ्राई करते टाइम पर इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं जाए। यहाँ पर भी थोड़ा थोड़ा लगा रही हूँ मैं ताकि अच्छे से चिपक जाए। ये देखिए अब यहाँ से उठाकर हम इसे दबा देंगे और ये जो हिस्सा बचा है ना इसे इस तरह से पैक कर देंगे। ये देखिए Samosa हमारा बन जाता है। तो ऐसे ही सारे समोसे हम बना लेते हैं। Samosa भरने के लिए यहाँ पर मैंने रेडीमेड पट्टी ली हूँ, तो ये मॉल वगैरह में आसानी से मिल जाती है। देखिए ऐसे तो मैं घर पर ही समोसे की शीट्स बनाती हूँ, लेकिन अभी पंद्रह सोलह रोज़े होने आए हैं, हमारी समोसे की पट्टी जितनी थी वो ख़त्म हो चुकी है। तो ये मैंने तैयार ले ली हूँ ताकि झटपट हमारे समोसे बनकर तैयार हो जाए। यहाँ पर सभी समोसे हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं और सिर्फ एक कप चने की दाल से हमारे 25 बड़े साइज़ के समोसे बनकर तैयार हुए। तो आप अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से चने की दाल ले सकते हो। और देखिए पूरी स्टफिंग हमारी ख़त्म हो चुकी है। अब ये समोसों को हम फ्राई कर लेते हैं। समोसे को फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर ली हूँ। एक एक Samosa डालते जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और बहुत ज़्यादा गरम तेल नहीं चाहिए समोसों को फ्राई करने के लिए, वरना जो इसकी ऊपर की पपड़ी होती है ना समोसे की, तो उस पर बबल्स आने लगते हैं। तो थोड़ा सा हल्का तेल गरम हो ना उसी टाइम पर समोसों को डाल देना है और मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। समोसों को आप स्टोर करना चाहते हो तो फ्रीज़र में रखकर 10 से 15 दिनों के लिए रखोगे ना तो भी ख़राब नहीं होते। अब समोसों को पलट लेते हैं और उलट पलट कर अच्छा सा क्रिस्पी करारा होने तक हम फ्राई करेंगे। चने की दाल हमारी बॉईल की हुई है ना, इसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा हमें समोसों को फ्राई करने। बस ऊपर की जो पट्टी है क्रिस्पी करारी हो जाए वहाँ तक फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए समोसों पर बहुत अच्छा कलर आ गया है, क्रिस्पी करारे हो गए, हम इसे निकाल लेते हैं। माशाल्लाह देखिए कितने बड़े साइज़ के हमारे समोसे दिख रहे हैं। एक भी Samosa हमारा तेल में जाकर फटा नहीं है। तो इस तरह से आपने भी जो हमने मैदे का घोल लगाया था ना उसे अच्छी तरह से चिपका देना ताकि तेल में जाकर फटे नहीं। और देखिए कितने प्यारे समोसे दिख रहे हैं हमारे। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और इसकी आवाज़ सुनिए कितने क्रिस्पी करारे बने हैं।
तो यहाँ पर टोकरी में मैं इसे डिश आउट कर रही हूँ तो बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए कितने प्यारे समोसे दिख रहे हैं हमारे, कहीं से भी खुले नहीं, देख सकते हो आप। इफ्तारी में वेज समोसे इस तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा, सभी को घर में बहुत पसंद आएंगे। देखिए सिर्फ एक कप चने की दाल से हमारे कितने सारे समोसे बनकर तैयार हो जाते हैं। अभी पूरी प्लेट भर के हमारे समोसे बाकी है जिसे मैं फ्राई कर लेती हूँ। तो इफ्तारी में हम लोग ने चिकन मटन के फ्राई आइटम तो बहुत खाई है, लेकिन इस तरह से चने की दाल के भी ये समोसे आपने बना कर देखना, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। और इसमें हमने प्याज डाली है, उसकी वजह से बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। चने की दाल थोड़ी हेवी भी होती है, दो तीन समोसे ही खा लोगे ना तो आपका पेट भर जाएगा। प्याज और चने की दाल का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है। इन चने की दाल के समोसे को ना आप इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ खा सकते हो, हरे धनिए या पुदीने की चटनी के साथ खा सकते हो, या फिर फ्राई की हुई हरी मिर्च के साथ खा सकते हो। किसी के भी साथ खाने में बहुत मज़े के लगते हैं।
आज के chana dal ke samose की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Channel को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।